हेलो गाइस, स्वागत है आपका citizen Z चैनल पर। और Aaj Ki Video में मैं आपको एक्सप्लेन करने वाला हूँ Eden Lake Movie की स्टोरी, जो कि 2008 में आई थी। ये मूवी एक Horror Thriller है और मैं तो कहूँगा कि ये एक टेरिफाइंग Thriller है। जिन लोगों को wrong turn जैसी मूवीज़ पसंद है उनके लिए Best movie है और स्टोरी और प्लॉट के हिसाब से ये wrong turn से भी ज़्यादा अच्छी मूवी है। इसकी स्टोरी इतनी ज़्यादा थ्रिलिंग है कि अगर आपने पाँच मिनट तक ये वीडियो देख ली तो आप पूरी वीडियो ज़रूर देखोगे और वीडियो में एंड तक ज़रूर बने रहना, क्योंकि एंड में हम इसके कॉन्सेप्ट के ऊपर अच्छे से बात करेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप कभी भी Amazon पे शॉपिंग करें या आप कोई बिल पे करें या आप कोई रिचार्ज करें तो प्लीज़ आपको डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा और ये हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में रहता है। ये मेरा Amazon एफिलिएट लिंक है। अगर आप इसके थ्रू शॉपिंग करेंगे तो आपका कोई एक्स्ट्रा पैसा नहीं लगेगा, लेकिन चैनल को थोड़ा सपोर्ट मिलेगा। तो प्लीज़ अगर आप कभी भी Amazon पे शॉपिंग करें तो प्लीज़ इस लिंक को ध्यान में रखें। मूवी शुरू होती है जेनी से, जिसे उसका बॉयफ्रेंड स्टीव वीकेंड पर एक स्पेशल जगह घुमाने ले जा रहा है और उस जगह का नाम है Eden Lake. स्टीव जेनी के साथ कुछ टाइम स्पेंड करना चाहता है और वो उसे शादी के लिए प्रपोज भी करने वाला है। रात तक वो उस टाउन में पहुंच जाते हैं जिसके पास वो लेक है और रात बिताने के लिए वो एक मोटेल में रुकते हैं। सुबह होते ही वो वहाँ से निकल जाते हैं और Eden Lake पहुँच जाते हैं, लेकिन असल में वो लेक मेन रोड से बहुत ज़्यादा अंदर जंगल में जाकर होती है। काफ़ी देर जंगल में ड्राइव करने के बाद वो उस लेक तक पहुँच जाते हैं। वहाँ उन्हें एक लड़का मिलता है एडम, और जेनी उससे बात करने की कोशिश करती है, लेकिन वो उससे बात नहीं करता और वो दोनों आगे चलते हैं। वो अपना दिन शांति से उस लेक के किनारे बिता रहे थे कि तभी वहाँ कुछ लड़के आ जाते हैं और एडम को परेशान करके वहाँ से भगा देते हैं। वो दोनों ये सब देख रहे थे लेकिन उन्हें कुछ नहीं कहते। जेनी आंखें बंद करके सोने लगती है, तभी अचानक एक कुत्ता आकर उसके ऊपर भौंकने लगता है और वो डर के मारे घबरा जाती है। वो कुत्ता भी उन्हीं लड़कों का था और वो आवाज़ मार के उसे वापस बुला लेते हैं, लेकिन जैसे ही स्टीव लेक में स्विमिंग करने जाता है वैसे ही वो कुत्ता दोबारा आकर जेनी के ऊपर भौंकने लगता है और स्टीव को ये सब बिल्कुल भी पसंद नहीं आता और वो उन लड़कों को समझाने जाता है, लेकिन वो उसकी एक बात भी नहीं सुनते और उल्टा उसी का मजाक उड़ाने लगते हैं और स्टीव उन्हें बिना कुछ कहे चुपचाप वापस आ जाता है। असल में वो छः बच्चे थे, Brett, Mark, Cooper, Ricky, Harry और एक लड़की पेज, और किसी की भी उम्र चौदह साल से ज़्यादा नहीं थी, लेकिन सब बहुत ही ज़्यादा बिगड़े हुए थे और ब्रेट उन सब का हेड था। जब स्टीव सो रहा था तब वो सारे लड़के जेनी को बहुत ही गंदी नज़रों से देख रहे थे, लेकिन जेनी ये सब स्टीव को नहीं बताती और उन्हें इग्नोर करने की कोशिश करती है। थोड़ी देर बाद वो सब वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन जाते जाते भी वो उनका मजाक उड़ाते हुए जाते हैं। शाम को स्टीव वहाँ रात बिताने के लिए टेंट लगाता है और जेनी आग जलाने के लिए लकड़ियाँ इकट्ठा करती है, तभी उसे झाड़ियों में से कुछ सुनाई देता है। वो वहाँ देखती है लेकिन उसे कुछ नज़र नहीं आता। ये रात वो दोनों वहीं पर काटते हैं, लेकिन पूरी रात जेनी को ऐसा लग रहा था कि जैसे कोई उन्हें देख रहा है। अगली सुबह जब वो उठते हैं तो देखते हैं कि उनका सारा खाना ख़राब हो गया है, इसलिए वो ब्रेकफास्ट करने वापस टाउन जाने के लिए निकलते हैं। लेकिन जैसे ही स्टीव कार स्टार्ट करता है उसका टायर पंचर हो जाता है, क्योंकि किसी ने उसके टायर के नीचे एक कांच की बोतल रख रखी थी और ये उन्हीं बच्चों का काम था।
स्टीव टायर चेंज करता है और उसके बाद वो टाउन में जाते हैं। टाउन में पहुंचते ही उन्हें वो बच्चे दिखते हैं और स्टीव कार से उनका पीछा करता है, लेकिन वो बचकर निकल जाते हैं। फिर वो दोनों एक दुकान पर ब्रेकफास्ट करते हैं। स्टीव वहाँ की मालकिन से उन बच्चों के बारे में पूछता है, लेकिन वो उल्टा उसी के ऊपर गुस्सा करने लग जाती है और वो दोनों वहाँ से निकलते हैं। वापस जाते वक्त स्टीव को एक घर के बाहर उन बच्चों की साइकिल्स दिखती हैं और वो उस घर में चला जाता है। अंदर उसे कोई नहीं मिलता, तभी उस घर का मालिक बाहर से आ जाता है और स्टीव उससे छुपने के लिए ऊपर चला जाता है। वो घर ब्रेट का ही था और वो ब्रेट के कमरे में पहुंच जाता है और उसका डैड उसे ढूंढने ऊपर आता है और स्टीव वहाँ फंस जाता है। उसके पास कोई रास्ता नहीं बचता, इसलिए वो उसकी खिड़की से बाहर लटक कर नीचे कूद जाता है और जल्दी से कार में बैठकर जैनी को कार भगाने के लिए कहता है और वो वहाँ से निकल जाते हैं। वापस लेक पर पहुंचकर वो दोनों एंजॉय करने लगते हैं, लेकिन थोड़ी देर बाद जैनी को उनका बैग नहीं मिलता जिसमें उनका फ़ोन, पर्स और कार की चाबी भी थी। स्टीव परेशान होकर कार के पास जाता है और वहाँ वो देखता है कि उनकी कार भी गायब है। वो दोनों पैदल ही वहाँ से निकलने लगते हैं, तभी सामने से कोई उनकी कार से उन्हें ही मारने की कोशिश करता है, लेकिन वो दोनों किसी तरह बच जाते हैं और देखते हैं कि उनकी कार में वो बच्चे ही बैठे थे और ब्रेट उसे चला रहा था और वो कार लेकर वहाँ से भाग जाता है। फिर वो दोबारा पैदल चलने लगते हैं और चलते चलते उन्हें रात हो जाती है। स्टीव को उन बच्चों की आवाज़ सुनाई देती है और वो उस तरफ जाते हैं और वहाँ उन्हें वो बच्चे मिल जाते हैं। स्टीव उनसे अपनी कार वापस मांगता है, लेकिन ब्रेट कहता है कि कार उन्होंने नहीं ली। वो दोबारा उससे सामान मांगता है, लेकिन वो फिर से मना कर देता है। जैनी स्टीव को वापस चलने के लिए कहती है, लेकिन स्टीव उसकी बात नहीं सुनता। तभी ब्रेड की जेब में स्टीव का फ़ोन बजने लगता है और वो उससे फ़ोन लेने जाता है। तभी ब्रेड उसे पकड़ लेता है और रिकी उसे मारने के लिए चाकू निकाल लेता है और वो सब अपना कुत्ता भी उसके ऊपर छोड़ देते हैं। इस सब छीना झपटी में स्टीव के हाथों से वो चाकू उनके कुत्ते को लग जाता है और वो मौके पर ही मर जाता है। इससे वहाँ हालात और भी ज़्यादा बिगड़ जाते हैं और उन दोनों को वहाँ से भागना पड़ता है। वो दोनों कार की चाबी लेकर वहाँ से भागते हैं और उन्हें कार भी मिल जाती है, लेकिन वो बच्चे उनका पीछा नहीं छोड़ते और वो भी उनके पीछे भागते हैं। जल्दी के चक्कर में कार एक जगह फंस जाती है और वो सब उनकी कार तोड़ने लगते हैं। किसी तरह स्टीव कार को वहाँ से निकालता है, लेकिन सामने का शीशा टूटा होने की वजह से उसे कुछ दिखाई नहीं देता और वो सीधा जाकर एक गिरे हुए पेड़ में ठुक जाता है। जैनी को कोई चोट नहीं आती, लेकिन स्टीव वहाँ बुरी तरह फंस जाता है और वो सब अभी भी उनके पीछे ही थे, इसलिए वो जैनी को मदद लाने के लिए भेजता है। जैनी जैसे ही बाहर निकलती है वो सब वहाँ आ जाते हैं और जैनी वहीं पर छुप जाती है और वो सीधा कार की तरफ बढ़ते हैं। सुबह होते ही जैनी कार के पास जाती है, लेकिन वहाँ स्टीव नहीं होता, लेकिन वहाँ उसे कुछ खून के निशान मिलते हैं और वो उनका पीछा करती है और कुछ ही दूर चलने पर उसे वो सब मिल जाते हैं। वहाँ पर उन्होंने स्टीव की बहुत बुरी हालत कर रखी थी और उसे लोहे की फेंस से बांध रखा था। ब्रेट उसे टॉर्चर कर रहा था। हैरी ब्रेट को रोकता है, लेकिन वो उसे भी मारने की धमकी देता है और उसके हाथ में चाकू देकर स्टीव की बॉडी पर एक गहरा कट मारने के लिए कहता है। जान बचाने के लिए वो वैसा ही करता है और इसके बाद ब्रेट सबको बारी बारी से स्टीव को चाकू मारने के लिए कहता है और पेज इस सबको फ़ोन में रिकॉर्ड करती है। कोई उसके पेट में चाकू मारता है तो कोई उसके मुंह के अंदर ही चाकू चला देता है और ये सब वो सह रहा होता है और उसे देख रही होती है जेनी।
जेनी स्टीव को बचाने के लिए अपने फ़ोन के ब्लूटूथ को स्टीव के फ़ोन से कनेक्ट करती है और पुलिस को कॉल मिला देती है, लेकिन ब्रेट को पता चल जाता है और वो सब उसे पकड़ने के लिए उसके पीछे भागते हैं। स्टीव किसी तरह खुद को छुड़ाने की कोशिश करता है और वहाँ से निकल जाता है। जेनी भी उनसे बचकर भाग जाती है। भागते भागते जेनी को एक कैबिन दिखता है और उसके अंदर उसे एक वॉकी टॉकी दिखता है। वो उसे उठाने की पूरी कोशिश करती है, लेकिन जल्दी जल्दी में वो नीचे गिरकर टूट जाता है और तभी वहाँ वो सब आ जाते हैं। जेनी उनसे बचने के लिए छुप जाती है। वो सब जेनी को ढूंढते हैं, तभी ब्रेट के पास रिकी का फ़ोन आता है और वो उसे बताता है कि स्टीव भी भाग चुका है और वो सब उसे ढूँढने के लिए निकलते हैं। इधर स्टीव कार में से फर्स्ट एड निकालने जाता है और जैसे ही वो डिग्गी खोलता है, कार का सिक्योरिटी अलार्म बजने लगता है और उन सबको पता चल जाता है कि वो कहाँ है। स्टीव जान बचाकर वहाँ से भागता है और अचानक उसे जैनी भी मिल जाती है और वो उसे किसी तरह सहारा देकर एक पुराने कैबिन तक लेकर जाती है। वहाँ वो उसे फर्स्ट एड देने की कोशिश करती है, लेकिन उसके कट बहुत गहरे थे और उसका सारा खून बह चुका था और वो धीरे धीरे मर रहा था। वो उसे हौसला देती है कि उसे कुछ नहीं होगा और उसका हाथ स्टीव की जेब पर पड़ता है जिसमें उसने जैनी को प्रपोज करने के लिए रिंग रख रखी थी, लेकिन वो उसे प्रपोज नहीं कर पाया और अब वो शायद कभी कर भी नहीं पाएगा। ब्रेट उन सब के साथ वहाँ आ जाता है और उस कैबिन में घुस जाता है, लेकिन वहाँ उन्हें कोई नहीं मिलता क्योंकि जैनी स्टीव को लेकर कैबिन के नीचे पानी में छुपी हुई थी और स्टीव वहाँ बेहोश हो जाता है, लेकिन वो किसी तरह उसे संभाल कर रखती है और उनके जाने के बाद उसे बाहर निकाल कर किनारे पर लिटा देती है। स्टीव के अंदर अब मुश्किल से ही साँसें बची थी और अगर उसे मदद ना मिली तो वो मर जाएगा, इसलिए जैनी उसे वहाँ छुपा कर खुद मदद लेने जाती है। जैनी को वहाँ बिजली के टावर दिखते हैं और वो उन्हीं को फॉलो करते हुए भागती है और भागते भागते उसका पैर एक नुकीले लोहे के टुकड़े पर पड़ जाता है और वो उसके पैर के आर पार हो जाता है, जिससे उसे बहुत ज़्यादा दर्द होता है और उसकी चीख निकल जाती है, जिसे ब्रैट सुन लेता है और उसकी तरफ ही बढ़ने लगता है। जैनी किसी तरह खुद को संभाल कर छुप जाती है और अपने पैर में से उस टुकड़े को निकालने की कोशिश करती है, लेकिन वो खींचने से नहीं निकल रहा था, इसलिए वो उसे पूरी तरह आर पार करके निकालती है और रेंग रेंग कर आगे बढ़ती है। तभी वहाँ एडम आ जाता है और वो उससे बाहर जाने का रास्ता पूछती है और वो उसे लेकर चलता है। एक जगह वो अचानक से रुक जाता है और अपने फ़ोन में कुछ करने लगता है। जैनी उससे फ़ोन मांगती है, लेकिन वो उसे फ़ोन नहीं देता। तब जैनी उससे फ़ोन छीन लेती है और तभी वहाँ ब्रैट अपनी गैंग के साथ आ जाता है और उसे एडम ने ही बुलाया था। वो जैनी को मारकर बेहोश कर देते हैं और जब उसे होश आता है तो वो देखती है कि उसे एक पेड़ से बाँध रखा था और उसके चारों तरफ लकड़ियाँ रखी थी। जब वो अपने पीछे देखती है तो वहाँ पर उसे दिखता है स्टीव, जो कि मर चुका था और ब्रेट ने ही उसे मारा था और अब वो उन दोनों को जला रहे हैं। स्टीव तो मरा हुआ है, लेकिन जैनी को वो जिंदा ही जला रहे हैं। चारों तरफ पेट्रोल छिड़कने के बाद पेज रिकॉर्डिंग शुरू कर देती है और ब्रेट एडम को मजबूर करता है आग लगाने के लिए। एडम माचिस जलाकर स्टीव के ऊपर फेंक देता है और जैनी उसे जलता हुआ देखती है। वो उनसे रो रो कर भीख मांगती है, लेकिन वो सब उन्हें जलता हुआ देखकर बहुत खुश होते हैं। स्टीव के जलने से उसकी रस्सी भी जल जाती है और जैनी आज़ाद हो जाती है और वो वहाँ से भाग जाती है।
ब्रैड जैनी को धमकी देता है कि अगर वो वापस ना आई तो वो एडम को भी जला देगा। ये सुनकर जैनी रुक जाती है, लेकिन इतनी ही देर में वो एडम को भी ज़िंदा जला देता है और जैनी वहाँ से भाग जाती है। इसके बाद जैनी उस जंगल के बीच में पहुंच जाती है जहां उस जंगल का मैप था और वो कांच तोड़कर उस मैप को निकाल लेती है। तभी उसे ब्रेट की आवाज़ आती है और वहाँ एक डस्टबिन था और वो उसमें छुप जाती है। उस डस्टबिन में से भयानक बदबू आ रही थी क्योंकि उसमें पता नहीं कितने महीनों पुराना कचरा पड़ा था, लेकिन उसे जान बचानी थी इसलिए वो उसमें छुप कर बैठी रहती है। और उनके जाने के बाद बाहर निकलकर उसने अपने कपड़ों का एक टुकड़ा फाड़ कर उसमें एक कांच का टुकड़ा लपेट लिया जिससे वो एक हथियार बन गया। वो अपनी हालत शीशे में देख रही थी, तभी वहाँ कूपर आ जाता है और वो बिना कुछ सोचे समझे उस कांच के टुकड़े को उसकी गर्दन में घुसा देती है और वो तड़प तड़प कर मर जाता है। उसकी मौत का जैनी को भी बहुत पछतावा होता है क्योंकि वो उनमें सबसे अच्छा लड़का था। देखते ही देखते रात हो जाती है और उन्हें कूपर की लाश मिल जाती है। उसका हाल देखकर हैरी डर जाता है और घर जाने लगता है, लेकिन ब्रैट उसे मना करता है। जब वो उसकी बात नहीं सुनता तो वो उसे बुरी तरह मारने लगता है और उसे इतना मारता है कि वो भी मर जाता है। और ये सब देखकर पेज भी वहाँ से भाग जाती है। इधर जैनी किसी तरह उस जंगल की बाउंड्री तक पहुंच जाती है और वहां से बाहर निकल जाती है। बाहर निकलते उसे एक कार दिखती है और वो उससे मदद मांगती है। वो उस कार में बैठ जाती है, लेकिन वो आदमी टाउन के बजाय उसे वापस जंगल में ही लेकर जा रहा था क्योंकि उसका भाई जंगल में ही था और वो उसे लेने जा रहा था। वो रिकी का भाई था और जैनी उसे मुड़ने के लिए कहती है, लेकिन वो उसे दोबारा वहीं पहुंचा देता है। अब मौका मिलते ही जैनी कार को घुमाकर वहां से निकलती है। रास्ते में उसके सामने अचानक पेज आ जाती है, लेकिन वो ब्रेक नहीं मारती और उसे भी उड़ा देती है। किसी तरह वो टाउन तक पहुंचती है, लेकिन उसकी हालत इतनी बुरी थी कि उसका खुद पर कोई कंट्रोल नहीं था और वो उस कार को ठोक देती है। वहाँ पर एक पार्टी हो रही थी और वो वहाँ जाकर मदद मांगती है और बेहोश हो जाती है। जब उसे होश आता है तो वो खुद को कई सारे लोगों के बीच घिरा पाती है और वो देखती है कि वो ब्रैट के घर में ही है और तभी ब्रैट अपनी माँ के पास फ़ोन करता है और उसे बताता है कि एक लड़की ने उसके दोस्तों को मार दिया है और वो भाग गई है। उन सब के रिएक्शन से जैनी को पता चल जाता है कि उसके साथ कुछ गलत होने वाला है। वो उन्हें एम्बुलेंस बुलाने को कहती है, लेकिन वो नहीं बुलाते। तब वो बाथरूम में जाती है और खुद को अंदर लॉक कर लेती है और बाहर जो कुछ भी चल रहा था वो सब सुन रही थी और उसे पता था कि ये लोग उसे मार देंगे और वो वहाँ से निकल भी नहीं सकती थी। वो लोग दरवाज़ा तोड़ देते हैं और उसे पकड़ लेते हैं। बाहर ब्रेट खड़ा होता है और उसका डैड उसे ऊपर भेज देता है। जैनी उन्हें सच बताती है, लेकिन कोई उसकी बात नहीं सुनता और पुलिस बुलाने से भी वो लोग मना कर देते हैं। सारे आदमी मिलकर उसे बाथरूम में ले जाते हैं और बाहर सिर्फ उसकी चीखें सुनाई देती हैं। ऊपर ब्रैट अपने फ़ोन में से सारी रिकॉर्डिंग्स डिलीट कर देता है और सब कुछ करने के बाद भी बिल्कुल साफ रह जाता है और उसकी वजह से कई सारे बेकसूर मारे जाते हैं। और ये था इस मूवी का एंड।
तो अब आप सब बताइए कि इस मूवी की स्टोरी और प्लॉट wrong turn से अच्छा है या नहीं। wrong turn में थे कुछ डिफॉर्म्ड लोग जो कि लोगों को खाते थे और इसमें हमें दिखे कुछ बिगड़े हुए बच्चे जिन्हें उनके माँ बाप ने कोई लिमिट ही नहीं सिखाई। उन्हें अच्छे बुरे से कोई फ़र्क नहीं पड़ता और ना ही उन्हें किसी का डर है, क्योंकि उन्हें पता है कि उनके माँ बाप कहीं बाहर बात जाने ही नहीं देंगे और वो हमेशा उन्हें बचा लेंगे। जबकि माँ बाप को पता है कि उनके बच्चे कैसे हैं, लेकिन वो उनकी गलती निकालने के लिए तैयार ही नहीं है, जिसकी वजह से यहाँ तक बात पहुँच जाती है। और अगर आप सोच रहे हैं कि ये सब बाहर के देशों में होता होगा तो आपको बता दूं कि ये हर जगह की कहानी है। इंडिया में, शहर में क्या और गांव में क्या, हर जगह इसका एग्जाम्पल आपको देखने के लिए मिलेगा। आपने भी बहुत बार ऐसे बिगड़े हुए बच्चे देखे होंगे, शायद न्यूज़ में या मूवी में या किसी शो में या फिर अपने आसपास ही। आप बताइए आपको मूवी कैसी लगी और आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में। अगर आपको मूवी देखनी है तो आपको इसका लिंक मेरे टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा और जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है। आप टेलीग्राम पे जाकर सीधा citizen Z सर्च कर सकते हैं और मेरा चैनल आपको मिल जाएगा। मैं वहाँ रेयर मूवीज़ के और न्यू मूवीज़ के लिंक डालता हूँ, तो उसको ज़रूर ज्वाइन कर लेना। और मेरे साथ ज़्यादा टच में रहने के लिए और बातचीत करने के लिए आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। तो ऐसी सबसे अलग और हटके वीडियोस देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब कर लेना और ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना और comment ज़रूर करना, बताना, क्योंकि ये भी एक लेजेंड मूवी है, ऐसी मूवीज़ भी बहुत कम बनती है और ये मेरी one of the favourite movie है। और आजकल जो मेरी फेवरेट मूवी है मैं आपको एक एक करके सबके एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ, तो जिसने पहली मूवी नहीं देखी वो देख ले, डॉन ऑफ द डेड मैंने डाल दिया है। तो वीडियो करते हैं यहीं पे ख़त्म और मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए सबको बाय।